Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Yoast SEO के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले about Wincher integration in Yoast SEO. अब विंचर भी एक तरीके का SEO टूल ही है, बट इसको हम क्यों यूज करते हैं Yoast SEO के अंदर, इसको हम लोग समझते हैं। देखो होता क्या है कि मान के चलते हैं वर्डप्रेस के ऊपर आपने एक ब्लॉग पोस्ट लिखी और उस ब्लॉग पोस्ट का आपने प्रॉपर तरीके से ऑप्टिमाइजेशन किया। प्रॉपर तरीके से ऑप्टिमाइजेशन का मतलब प्रॉपर ऑन पेज आपने उसको किया, आपने उसका चेक किया जो इंटरनल लिंक्स हैं उनकी स्ट्रैटेजी ठीक है या नहीं है, ये सारी चीज़ें आपने करी। उसके साथ साथ जब अपनी पोस्ट लिखते हैं और योस्ट की हेल्प से उसको ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करते हैं तो आपको जो आपका की फ्रेज होता है, प्राइमरी की फ्रेज होता है, वो भी आपको मेंशन करना पड़ता है वहाँ पर, जिसको हम लोग बोलते हैं कि ये हमारा प्राइमरी कीवर्ड है जिसके लिए आप उस पोस्ट को जो है वो ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं। तो आप ये भी स्टडी करना चाहेंगे, ये भी समझना चाहेंगे, इस चीज़ की भी डेटा देखना चाहेंगे कि जो मैंने की फ्रेज वहां पर यूज़ किया हुआ है उस की फ्रेज की रैंकिंग क्या है, मतलब उस की फ्रेज के ऊपर जो हमारी पोस्ट है वो कहाँ पर रैंक कर रही है। तो अगर आप ये देखना चाहते हैं तो डायरेक्टली योस्ट के अंदर आपको इस चीज़ का कोई फीचर नहीं मिलता है। विंचर को आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा Yoast SEO के साथ। तो बड़ी सिंपल सी चीज़ है और ये इंटीग्रेशन भी अभी कुछ समय पहले ही आया हुआ है, मतलब शायद तीन चार पाँच महीने पहले ही आया हुआ है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुए इस इंटीग्रेशन को इंट्रोड्यूस हुए, उससे पहले नहीं था। फाइन, तो यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं हमारे Yoast SEO के अंदर और सबसे पहले आपको क्या करना है, इंटीग्रेशन में जाना है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको विंचर इंटीग्रेशन दिख रहा है। तो बाय डिफॉल्ट ये ऑन ही रहता है, आप इसको ऑन ही रखें, ठीक है। और अगर ये ऑफ है तो फिर इसको ऑन कर लीजिएगा, बट बाय डिफॉल्ट जैसा मैंने बताया आपको ये ऑन ही रहेगा। अब इसको किस तरीके से हमें एक्टिवेट करना है, क्योंकि विंचर भी एक तरीके का SEO टूल ही है, तो उस टूल के ऊपर भी एक तरीके से आपका अकाउंट होना चाहिए, फिर आप उसको यहाँ पर इंटीग्रेट करोगे। बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है। आपको क्या करना है, आपको जाना है सीधे पोस्ट में। जैसे यहाँ पर मैं पोस्ट की बात कर रहा हूँ, अगर आप पेज की बात कर रहे हैं तो वो भी ठीक है, पेज पे भी जा सकते हैं, बट यहाँ पर हम लोग पोस्ट की बात करें, ठीक है। मैं पोस्ट के ऊपर आ जाता हूँ। अब जब आप पोस्ट के ऊपर आएंगे तो आप देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है ट्रैक SEO परफॉर्मेंस, ठीक है। तो आपको ट्रैक SEO परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करना है यहाँ पर, और आपका जो की फ्रेज है वो आप यहाँ पर मेंशन कर दें, ठीक है, क्योंकि की फ्रेज की जरूरत पड़ेगी आपको, जो आपका फोकस की फ्रेज है उसके बिना आप SEO की परफॉर्मेंस को नहीं ट्रैक कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जैसे टाइप कर देता हूँ Digital Marketing इन इंडिया, ठीक है, एंड उसके बाद हम लोग वापस ट्रैक SEO परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा, with Wincher you can track the ranking position of your page in search results based on your key phrase. आपको ऐसा तो करेगा नहीं कि बार बार आप गूगल क्रोम के ऊपर जाओगे, आपके जो की फ्रेजेस हैं या जो आपके कीवर्ड्स हैं उनको आप टाइप करोगे और चेक करोगे मेरा पेज कहाँ पर रैंक कर रहा है। ये कोई एक अच्छी एक्टिविटी तो है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कनेक्ट विद विंचर के ऊपर जाना है। कुछ स्टेप्स देगा आपको और उन स्टेप्स के बेसिस पर आपका जो अकाउंट वगैरह है वो क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं गूगल से ही एक अकाउंट बनाकर इसमें इंटीग्रेट कर देता हूँ। लेट से मैं इस वाले आईडी को यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर हम लोग इसको अलाउ ऑल कर देंगे। सिंपल सिंपल से स्टेप्स हैं, कंटिन्यू कर देना हमें and then we have to approve, क्योंकि हमें परमिशंस देनी पड़ेंगी, ठीक है, दोनों टूल्स को कनेक्ट करने के लिए। दैट्स इट, ठीक है। आप देख रहे हो यहाँ पर आपका की फ्रेज आपको यहाँ पर दिख रहा है और मैं इसकी ट्रैकिंग ऑन कर देता हूँ तो आपको यहाँ पर जो उसकी पोजीशंस हैं वो दिखने लगी। जैसे अभी ये ट्रैक कर रहा है कि हमारा ये वाला जो पेज है वो इस की फ्रेज के ऊपर कहाँ रैंक कर रहा है और उसकी पोजीशन ओवर द टाइम जो है, अगर हम over the period of time की बात करें तो किस तरीके से इंप्रूव या डिक्रीज हुई, वो सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। अब क्योंकि हम लोग फ्री योस्ट को यूज़ कर रहे हैं तो आपके पास यहाँ पर केवल एक ही की फ्रेज को मेंशन करने का ऑप्शन होता है। अगर आप पेड टूल को यूज़ कर रहे होते तो पांच की फ्रेजेस को आप यहाँ पर ट्रैक, ट्रैक कर सकते थे, और अगर उनसे ज़्यादा की फ्रेजेस को आपको ट्रैक करना है देन आपको जो विंचर टूल है इसका भी पेड सब्सक्रिप्शन आपको लेना पड़ता है। फाइन, तो हम लोग इसको क्लोज करते हैं। एक बार मैं वापस इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हंड्रेड पोजीशन से भी आगे ये कहीं पर रैंक कर रहा है, ठीक है। And position over the time अगर आप देखना चाहें तो उसके लिए फिर आपको इस टूल के अंदर प्रॉपर लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे मैं एक बार आपको लॉगिन करके दिखा दूं, क्योंकि हम लोग का अकाउंट तो ऑलरेडी बन चुका है, तो मैं उसी आईडी को यूज़ करके यहाँ पर क्विकली लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर, तो ये position over the period of time जो चेंजेस हुए होंगे उसमें वो सारे आपको यहाँ पर दिख रहा है। एवरेज पोजीशन कितना है, ट्रैफिक कितना है, फर्स्ट पोजीशंस कितनी है, ठीक है, और एक ही कीवर्ड है हमारा, उसकी पोजीशन क्या है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख रही हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं इस टूल के अंदर जो अवेलेबल होती हैं वो आपको यहाँ पर दिख रही हैं, बट हम लोग केवल अभी इसको जो हमारा Yoast SEO के अंदर इंटीग्रेशन वाला ऑप्शन था उसके रिस्पेक्ट में समझ रहे थे। दोस्तों आशा करता हूँ ये छोटे-छोटे फीचर्स आपको समझ में आ रहे होंगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.